Hello friends, video काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाली है क्योंकि वीडियो में हम बात करेंगे एमपी में वेटरनरी एडमिशन के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है, कल की डेट में ही वेटरनरी डिप्लोमा के लिए आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम हुआ है। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जिनके जो नंबर है एग्ज़ाम में वो 30 से 35 के बीच में है। जी हाँ, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के नंबर 35 से कम ही हैं, 35 से ज़्यादा नंबर काफ़ी कम ही स्टूडेंट्स के आए हैं। तो वीडियो में हम बात करेंगे कि 2021-22 के सेशन के लिए वेटरनरी डिप्लोमा में कितने नंबर पर आपको एडमिशन मिल सकता है। साथ ही बात करेंगे कि वेटरनरी डिप्लोमा का जो कट ऑफ है वो क्या रहता है। सारी जानकारी वीडियो में हम देखने वाले हैं, तो वीडियो आप पूरी देखिएगा तभी आपको सही से समझ आएगा। फ्रेंड्स, वेटरनरी डिप्लोमा में आपका जो एडमिशन है वो एंट्रेंस एग्ज़ाम के थ्रू होता है। जैसे ही आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम होगा, इसके बाद Nanaji Deshmukh veterinary science university के द्वारा एक कट ऑफ लिस्ट जारी कर दी जाएगी। इसके बाद Nanaji Deshmukh veterinary science university के द्वारा काउंसलिंग आयोजित कराई जाएगी। काउंसलिंग कहाँ होती है तो इसकी जानकारी भी हम देख लेते हैं। C R I S P online service dot com की वेबसाइट पर आपकी काउंसलिंग होती है। काउंसलिंग पर जल्द ही वीडियो आएगी, तो आप चैनल सब्सक्राइब करके रखिएगा। काउंसलिंग संबंधी सारी जानकारी आपको उस वीडियो में मिल जाएगी कि आपकी काउंसलिंग कहाँ होगी, कैसे होगी, आप उसमें रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे। तो फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है वो रहने वाला है कि वेटनरी डिप्लोमा के लिए आपको कितने नंबर चाहिए होंगे 2021-22 के सेशन में एडमिशन के लिए। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, अगर हम बात करें वेटनरी डिप्लोमा में 2020-21 के सेशन के एडमिशन की, तो 2020-21 के सेशन में वेटनरी डिप्लोमा के लिए कट ऑफ लिस्ट जो है वो काफ़ी कम रहा था, क्योंकि 2020-21 का जो सेशन है इसके लिए एंट्रेंस एग्ज़ाम आपका कोरोना के समय में हुआ था, तो काफ़ी कम स्टूडेंट्स ने एंट्रेंस एग्ज़ाम दिया था। इसके कारण इसका जो कट ऑफ है वो सबसे कम गया था। पिछले जो अन्य सेशन है जैसे 2018-19 का सेशन है, 2019-20 का जो सेशन है, इनका कट ऑफ ज़्यादा ही रहा था, लेकिन 2020-21 का जो कट ऑफ है वो काफ़ी कम रहा था। तो इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ था कि वेटनरी डिप्लोमा का कट ऑफ बहुत ही कम गया था। काउंसलिंग की अगर बात करें तो काउंसलिंग में आपका दूसरा कट ऑफ रहता है और जो फाइनल कट ऑफ आता है वो अलग रहता है। तो फिलहाल हम देखने वाले हैं कि कितने नंबर पर सिलेक्शन मिला था वेटनरी डिप्लोमा में फर्स्ट काउंसलिंग के लिए। 2020-21 के सेशन की हम बात कर रहे हैं, जल्दी हम 2021-22 के लिए भी अनुमानित कट ऑफ लाएंगे। तो पहले हम 2020 का देख लेते हैं, इसके बाद हम बात करेंगे 2021-22 में आपका कट ऑफ कितना रह सकता है। तो आप देखेंगे यहाँ पे सीट कैटेगरी दिया हुआ है, मतलब किस कैटेगरी से कितना कट ऑफ रहा था। यहाँ पे कट ऑफ मार्क्स लिखे हुए हैं। यहाँ पे आप देखेंगे एनिमल हस्बेंड्री डिप्लोमा 2020 फर्स्ट फेज के लिए कट ऑफ आया था Nanaji Deshmukh veterinary science university के द्वारा। इसमें आप देखेंगे ओबीसी एक्स फीमेल से आप देखेंगे 32 नंबर से ज़्यादा या 32 नंबर जितने भी कैंडिडेट के रहे थे उनको यहाँ पे एडमिशन मिल गया था वेटनरी डिप्लोमा में। ये 2020-21 का कट ऑफ है।
तो इसे आप अनुमानित ही मान के चले, क्योंकि कट ऑफ प्लस टू या थ्री नंबर आप यहाँ से मान सकते हैं, दो या तीन नंबर इससे ज़्यादा कट ऑफ रह सकता है 2021-22 के सेशन के लिए, क्योंकि नंबर ज़्यादातर स्टूडेंट्स के 2021-22 में 35 से कम ही हैं, 35 से ज़्यादा नंबर ज़्यादा स्टूडेंट्स के नहीं आए हैं, काफ़ी कम ही ऐसे कैंडिडेट हैं जो कि 40 से 50 के बीच में नंबर लाए हैं वेटनरी डिप्लोमा के लिए। तो अब हम देखते हैं ओबीसी ओपन कैटेगरी के कैंडिडेट को कितने नंबर पर सिलेक्शन मिला था। 35 नंबर से जित-, अधिक जितने भी स्टूडेंट्स के थे उन्हें वेटनरी डिप्लोमा में एडमिशन मिल गया था। इसके बाद बात करेंगे एससी कैटेगरी के फीमेल कैंडिडेट की, तो 32 नंबर कट ऑफ गया था एससी फीमेल का। इसके बाद हम बात करेंगे एससी ओपन का, तो 34 नंबर आप देख सकते हैं, ज़्यादा अंतर नहीं था ओबीसी और एससी ओपन में। ओबीसी का कट ऑफ 35 रहा था, एससी ओपन का 34 रहा था। इसके बाद एसटी कैटेगरी के फीमेल कैंडिडेट का अगर बात करें तो 30 नंबर पर सिलेक्शन हो चुका था। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स से मैं जुड़ा हूं जो कि 2020-21 के सेशन में एंट्रेंस एग्ज़ाम दिए थे वेटनरी डिप्लोमा के लिए। एसटी कैटेगरी का सिलेक्शन 30 नंबर से अधिक जिनके भी आए थे उनका हो चुका था। अब बात करेंगे एसटी कैटेगरी के ओपन कैंडिडेट की, तो 32 नंबर कट ऑफ रहा था। जनरल की बात करें ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से ओपन कैंडिडेट की, तो 29 नंबर, काफ़ी कम कट ऑफ रहा था ईडब्ल्यूएस से। तो ईडब्ल्यूएस के जितने भी कैंडिडेट हैं उनका इस बार भी कट ऑफ यही रहेगा, 29 से 31 के बीच आपका कट ऑफ रह सकता है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के कैंडिडेट। इसके बाद हम बात करेंगे जनरल फीमेल की, तो जनरल फीमेल के कट ऑफ कितना रहा था, 21 नंबर यहाँ पे कट ऑफ रहा था जनरल फीमेल से। वहीं जनरल ओपन की अगर बात करें तो 35 कट ऑफ यहाँ पे रहा था जनरल ओपन कैंडिडेट के लिए। तो ये तो था फर्स्ट काउंसलिंग के लिए कट ऑफ। अब सेकंड काउंसलिंग में क्या कट ऑफ बढ़ता है या घटता है, क्योंकि आप सभी को एक जानकारी और दे दूं कि वेटरनरी डिप्लोमा में एडमिशन के लिए आपकी चार काउंसलिंग होती हैं। पहली काउंसलिंग आपकी होती है ऑनलाइन, आप घर बैठे ही काउंसलिंग अटेंड कर सकते हैं। दूसरी काउंसलिंग भी आपकी ऑनलाइन ही रहती है। तीसरी काउंसलिंग भी आपकी ऑनलाइन ही होती है, जो कि हमने अभी बात किया C R I S P online service dot com के माध्यम से आपका ऑनलाइन काउंसलिंग होता है। इसमें आपको काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन फीस देना पड़ता है और आपका मेरिट लिस्ट जारी कर दिया जाता है Nanaji Deshmukh veterinary science university के द्वारा। और चौथा जो काउंसलिंग है आपका वो होता है सी एल सी, मतलब कॉलेज लेवल काउंसलिंग, ये आपका ऑफलाइन काउंसलिंग होता है। तो अब हम देखेंगे कि सेकेंड फेज़ के लिए कट ऑफ क्या रहता है, कट ऑफ बढ़ता है या घटता है, ये भी हम देखेंगे। फ्रेंड्स, ये कट ऑफ आप देख रहे हैं, ये सेकेंड फेज़ के लिए आ चुका है वेटनरी डिप्लोमा का, आप देख सकते हैं। अब इसमें आप कट ऑफ देखेंगे तो कट ऑफ कम ही रहा है। देखेंगे जनरल फीमेल का कहीं कहीं, यहाँ ओबीसी ओपन का आप देखेंगे 34 है, एससी कैटेगरी के ओपन का तैंतीस है, जनरल ओपन का चौंतीस है जो कि पैंतीस था। फ्रेंड्स, कट ऑफ कम रहा है सेकंड काउंसलिंग में, तो जितने भी कैंडिडेट के कम नंबर आए हैं या फिर जिन्होंने एंट्रेंस एग्ज़ाम में ज़्यादा नंबर नहीं ला पाए हैं तो उनको निराश नहीं होना है, क्योंकि मैंने जैसा कि आप सभी को बताया कि वेटनरी डिप्लोमा के लिए आपकी चार काउंसलिंग होती हैं। अगर आपका फर्स्ट काउंसलिंग में नाम नहीं आता है फिर भी आपको इंतज़ार करना है दूसरी काउंसलिंग का, दूसरी काउंसलिंग में भी नहीं आता तो आप तीसरी काउंसलिंग का इंतज़ार कर सकते हैं। और इसके बाद अगर आपका तीनों काउंसलिंग में नाम नहीं आया आता है तो चौथी जो काउंसलिंग होती है C L C college level counselling जो होती है वो आप ज़रूर अटेंड कीजिए, क्योंकि उसमें ज़्यादातर जो स्टूडेंट्स होते हैं उनका एडमिशन हो जाता है। अब फ्रेंड्स, हम देखेंगे सेकेंड फेज़ के लिए कट ऑफ क्या रहता है। इसमें आप देखेंगे ओबीसी के फीमेल कैंडिडेट के इकतीस कट ऑफ रहा था, ओबीसी ओपन कैटेगरी के कैंडिडेट का चौंतीस कट ऑफ रहा था, एससी कैटेगरी के फीमेल कैंडिडेट का तीस नंबर यहाँ पे कट ऑफ रहा था सेकेंड काउंसलिंग के लिए। इसके बाद एससी ओपन कैंडिडेट का तैंतीस नंबर यहाँ पर रहा था, एसटी फीमेल का तीस रहा था, वहीं एसटी ओपन का इकतीस रहा था, जनरल ईडब्ल्यूएस का तीस रहा था और जनरल फीमेल का उन्नीस रहा था और जनरल ओपन का चौंतीस रहा था। तो फ्रेंड्स, ये निश्चित नहीं है कि सेकंड काउंसलिंग में कट ऑफ कमता ही है। फ्रेंड्स, सेकंड काउंसलिंग में कहीं कहीं हमने देखा है कि कट ऑफ बढ़ भी जाता है, लेकिन वेटनरी डिप्लोमा का जो मेरिट लिस्ट है वो ऐसे नंबर के हिसाब से ही आता है, क्योंकि ज़्यादातर जो स्टूडेंट्स हैं जिनका मेरिट लिस्ट में नाम आता है वे एडमिशन ले ही लेते हैं, कोई भी फ्री सीट यहाँ पे नहीं छोड़ता है। हालांकि जो पेमेंट सीट में जिनका नाम आता है वो सीट छोड़ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड भी आपको जानकारी मिलती रहेगी, तो आप चैनल सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा। आज की वीडियो में इतना ही है। अगर आपको मध्य प्रदेश में पैरामेडिकल स्टाफ की वैकेंसी या वेटरनरी डिग्री डिप्लोमा में एडमिशन से संबंधित और कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन के माध्यम से हमसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद।